नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए पर्वत, पर्यावरण अध्ययन का जो एक सिलेबस में पार्ट है पर्वत। तो उनके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो मैं उसका कलेक्शन लेकर आई हूँ। बीस क्वेश्चन का कलेक्शन है, जो उसमें से कि अगर एक भी आ गया तो दो भी आ गया तो वो बहुत ही ज़्यादा आपके लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक दो नंबर की क्या वैल्यू होती है वो आपको भी पता है। और ख़ासकर उनसे पूछिए जी भी जो अड़सठ हज़ार की भर्ती में एक दो नंबर से जिनका रुका है तो आप समझ सकते हैं उनका जो दर्द है वो क्या है। तो एक दो नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, तो इसको देख लेते हैं जल्दी जल्दी। पर उसके पहले तक अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं अपना नया वीडियो अपलोड करूँ तो वो आपको मिल जाए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि मेरा हमारा नया चैनल है तो हो सकता है पहले आप इसको इसमें ज़्यादा वीडियो नहीं मिलेंगे, सात आठ दस वीडियो ही मिलेंगे, लेकिन डेली इस चैनल पे वीडियो अपलोड होते रहते हैं। और वीडियो बिल्कुल भी लंबा नहीं होगा क्योंकि फालतू की बातें नहीं होंगी, बस पढ़ाई होगी, क्योंकि फालतू की बातें करने का टाइम नहीं बचा है। अठारह तारीख को परीक्षा है, आपको सिर्फ पढ़ना है, इधर उधर की बातें तो हम बाद में भी कर लेंगे, है ना। तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फिर बातें तो होती रहेंगी। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चंस क्या है हमारे। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, पर्वत कितने प्रकार के होते हैं? तो ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, लेकिन पता होना चाहिए। चार प्रकार के होते हैं पर्वत, वलित पर्वत, भ्रंशोत्स पर्वत या ब्लॉक पर्वत भी जिसको कहते हैं, ज्वालामुखी पर्वत और अवशिष्ट पर्वत। आपको बता दूं कि हिमालय जो है वो कैसा पर्वत है? वलित पर्वत है, ठीक है, वलित पर्वत है हिमालय। हिमालय जहाँ पर है वहाँ पे पहले क्या था? टेथिस सागर था। तो आगे देखते हैं, यहाँ पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन वही है, हिमालय की उत्पत्ति किस भू सन्नति से हुई है? तो यहाँ पे है टेथिस सागर, जहाँ पे पहले हिमालय है वहाँ पे टेथिस सागर था, उसके दोनों साइड जो है वो लैंड्स थे, और क्या हुआ कि वो आपस में सरकने सर पास आने लगे, जिसकी वजह से बीच में जो है फोल्ड होने लगा और इस तरह से एक फोल्ड MOUNTAIN बना जिसे हम हिमालय के नाम से जानते हैं, है ना, प्रेजेंट टाइम में। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिमालय का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? सबसे ऊंचा शिखर जो है वो है माउंट एवरेस्ट। इसका एक दूसरा क्वेश्चन बन सकता है कि विश्व का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है, तो ये है माउंट एवरेस्ट। ये विश्व का सबसे ऊंचा है, लेकिन भारत का नहीं है क्योंकि ये नेपाल में है। हालांकि ये क्वेश्चन इतना ज़्यादा पॉपुलर है कि ये नहीं आएगा, क्योंकि जो चीज़ें जैसे बहुत पॉपुलर हो जाती है ना, फिर वो सरल क्वेश्चन मानी जाने लगती है, वो ईजी क्वेश्चन की श्रेणी में आ जाती हैं। तो ये आने का चांस वैसे है नहीं, फिर भी आपको पता होना चाहिए। इसके बाद है फिर भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो ये है के टू, या आप इसको गॉडविन ऑस्टन भी कह सकते हैं। ये भारत की सबसे ऊंची चोटी है और हिमालय की ही एक चोटी है, या कह सकते हैं हिमालय की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है ये।
इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है आपका, हम जल्दी जल्दी देख लेते हैं इसको। भारत की कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है? तो वो है केटू। जैसे मैंने आपको ऊपर ही बता दिया था कि भारत की सबसे ऊंची चोटी या फिर हिमालय की आप कह सकते हैं कि दूसरी सबसे ऊंची चोटी जो है वो है कौन सी? केटू। आपको इनमें से जो क्वेश्चन बनते हैं वो तो आप बस देखते चलिए, लेकिन अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं बन रहा है तो आप उसको एक बार पॉज करके वीडियो पढ़ लीजिए ध्यान से, ताकि आपको वो क्वेश्चन याद हो जाए। क्योंकि क्या होता है, हम जब कोई चीज़ सुनते हैं हमें लगता है कि जैसे हमारे बच्चों बच्चे जो होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं, वो उनके साथ भी यही होता है कि वो क्लास में जब सुनते हैं हमारा लेक्चर या जो भी है हम पढ़ाते हैं तो उन्हें लगता है कि उन्हें सब बनने लगा है, बट एक्चुअली होता है कि उतने टाइम के लिए उन्हें बनने लगता है, लेकिन कुछ समय के बाद क्या होता है, भूल जाता है। तो वो हम सबके साथ होता है कि हम कुछ सुनते हैं तो हमें लगता है ये चीज़ हमें याद हो गई, कुछ समय बाद भूल जाती है। तो इसके लिए हमें क्या है, फिर या तो वो आप एक दो बार ये वीडियो देख लीजिए, तो क्यों आप इतना अपना डेटा भी खर्च करेंगे और टाइम भी मेरे बेनिफिट के लिए, तो कोई ज़रूरत नहीं है। आप एक पेन पेपर लेकर बैठिए और जो क्वेश्चन आपको लगते हैं कि आपको भूल सकते हैं आप उसे नोट कर लिया करिए, ठीक है ना। तो चलिए अगला क्वेश्चन हमारा देखते हैं। भारत में हिमालय पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो वो है कंचनजंगा। वही चीज़ है, ऊपर मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कंचनजंगा भारत के किस राज्य में स्थित है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्योंकि कंचनजंगा है वो तो ठीक है, सबको पता है, लेकिन किस राज्य में है ये कुछ कम ही लोगों को पता है, तो वो राज्य है सिक्किम, ठीक है। तो ये चीज़ आप याद कर लीजिए, इसको आप याद कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है आपका, कौन सी हिमालय की पर्वत चोटी असम राज्य में है? ठीक है, हिमालय की कौन सी पर्वत चोटी जो है वो असम राज्य में, जैसे अभी आपने ऊपर देखा कंचनजंगा कहाँ है, सिक्किम में है। तो कौन सी चोटी असम राज्य में है? तो वो चोटी है नामवार बरवे, ठीक है, नामवा बरवे। थोड़ा सा अजीब सा नाम है, इसको नोट डाउन कर लीजिए ताकि आप दो तीन बार पढ़ेंगे इसको तो ईजिली याद हो जाएगा, ठीक है। नामवा बरवे अजीब सा नाम है, पर है तो हमें पढ़ना तो पड़ेगा। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अगला देखते हैं हम, काराकोरम पर्वत श्रृंखला को और क्या कहते हैं, ठीक है। काराकोरम पर्वत श्रृंखला जो है उसे और क्या कहते हैं, उसे कृष्णागिरी के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन उल्टा होकर के भी आ सकता है कि इन निम्न में से कौन सी पर्वत श्रृंखला को कृष्णागिरी के नाम से जानते हैं, तो आपको ये ऑप्शन टिक करना होगा काराकोरम पर्वत श्रृंखला, ठीक है। तो ये आपका एक क्वेश्चन हो गया। अगला जो है, लघु हिमालय श्रेणी की ढालों पर छोटे-छोटे घास के मैदानों को क्या कहा जाता है? पर्वत से ही संबंधित है, लेकिन यहाँ घास के मैदान भी आ गए, मतलब कि दो दो टॉपिक एक में आ गया, ठीक है। तो उसको क्या कहते हैं, लघु हिमालय श्रेणी में कि ढालों पर जो छोटी-छोटी घास के मैदान हैं उन्हें कहते हैं मर्ग।
अगला क्वेश्चन है आपका, हिमालय पर्वत की अराकान योमा नामक चोटी कौन से देश में है? देखिए हिमालय पर्वत बहुत ही विशाल पर्वत श्रृंखला है पूरी, आपको पता है, इसमें इतनी सारी चोटियां हैं और अलग अलग चोटी अलग अलग देश में, मतलब क्योंकि जहाँ तक हिमालय का विस्तार है वहाँ तक फैली हुई हैं। कितनी सारी चोटियाँ जिनके हमें नाम नहीं पता होते, हम बस वही फेमस फेमस जानते हैं। तो इस तरह से अगर कभी क्वेश्चन आएगा तो इसके बारे में तो कोई आइडिया ही नहीं रहेगा, तो इसलिए आप देख लीजिए। इसीलिए ऐसा क्वेश्चन का कलेक्शन मैं लेकर आई हूँ आपके लिए। तो हिमालय पर्वत की अराकान योमा नामक चोटी म्यांमार में है, ठीक है। तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिए ताकि आप को याद, इसको याद कर सके, दो तीन बार पढ़ेंगे याद हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड की सबसे सबसे ऊंचा पर्वत चोटी कौन सी है? सबसे ऊंची होना चाहिए था यहाँ पे, ये ऊंची होना चाहिए था, ठीक है। तो सबसे ऊंची जो पर्वत चोटी उत्तराखंड की वो है नंदा देवी, ये फेमस है, आपको शायद पता भी होगी नंदा देवी। तो ये उत्तराखंड की सबसे ऊंची पर, पर्वत चोटी है। अगली है शिवालिक श्रेणी का निर्माण कहाँ से हुआ है? तो सेनेजोइक से हुआ है। शिवालिक श्रेणी का निर्माण कहाँ से हुआ है? सेनेजोइक, ठीक है, नोट डाउन कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी भारत की, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अरावली पर्वत श्रेणी जो है वही है सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी भारत की। उसके बाद है अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? सर्वोच्च, सबसे ऊंचा, ये कहलाता है गुरु शिखर। और इसको याद करना आसान है क्योंकि भाई गुरु का पद तो सबसे ऊंचा ही होता है। चलिए आगे देखते हैं, हमारा सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन क्या है, सबसे बड़ा हिमनद यानी कि ग्लेशियर कौन सा है? तो ये है सियाचिन होना चाहिए था, सियाचिन लिखा हुआ है, शायद आई थिंक रॉन्ग लिखा है, ये सियाचिन होना चाहिए था। तो सियाचिन ग्लेशियर जो है वो सबसे बड़ा ग्लेशियर है। अगला है आपका, कौन सी पर्वतमाला सह्याद्रि के नाम से जानी जाती है? ये है केरल, ठीक है, केरल में है जो पर्वतमाला वो आपकी सह्याद्रि के नाम से जानी जाती है। गिरनार पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? ये बिहार में है, ठीक है। जो लोग बिहार के होंगे उनको बहुत अच्छे से पता होगा, नहीं U.P. वालों को भी, मतलब हम भी U.P. के हैं तो पता ही होगा है। आ, लेकिन आगे देखते हैं, इलायची की पहाड़ियाँ, ये थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है, सुना नहीं होगा या शायद सुना हो। इलायची की पहाड़ियाँ, चूँकि मैंने भी बहुत दिन तक इसका नाम नहीं सुना था, मुझे अभी हाल में ही इसके बारे में जानकारी हुई है जब मैं आप लोगों के लिए ये नोट्स तैयार कर रही थी उस टाइम पे। तो इलायची की पहाड़ियाँ जो है वो कहाँ स्थित है? केरल में स्थित है। फिर आपका है भारत की उत्तरी सीमा पर कौन सा पर्वत स्थित है? तो आपका हिमालय है, ये तो सबको पता है। भारत की उत्तरी सीमा पे कौन सा पर्वत है? हिमालय है। तो ये इतना खास क्वेश्चन नहीं है, जो खास क्वेश्चन है वो मैं आपको बताती चल रही हूँ। एक बार शुरू से देख लेते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट जो आपको नोट डाउन करने हैं। तो पर्वत कितने प्रकार के होते हैं ये आप देख लीजिए एक बार, ठीक है।
इसके बाद है फिर आपकी हिमालय की उत्पत्ति कहाँ से हुई है, ये भी इम्पॉर्टेंट है। सर्वोच्च शिखर इतना इम्पॉर्टेंट नहीं है, केटू भी इतना इम्पॉर्टेंट नहीं है, कंचनजंगा इतना इम्पॉर्टेंट नहीं है। कंचनजंगा कौन से राज्य में स्थित है, ये इम्पॉर्टेंट है, सिक्किम में है ये। असम राज्य में हिमालय की कौन सी पर्वत चोटी है, ये इम्पॉर्टेंट है। फिर उसके बाद आप कृष्णागिरी देख लीजिए, मर्ग देख लीजिए, ठीक है। ये हिमालय की पर्वत की कौन सी चोटी जो है म्यांमार में है, ये देख लीजिए। उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी, ये भी इम्पॉर्टेंट है। शिवालिक श्रेणी का निर्माण इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी इम्पॉर्टेंट है। तो ये सारे आप एक बार देख लीजिएगा, और नहीं तो वीडियो को पॉज करके नोट डाउन कर लीजिएगा, तो एक दो बार पढ़ेंगे याद हो जाएगा। क्योंकि टाइम कम है तो टाइम बिल्कुल वेस्ट मत करिए। अठारह तारीख को परीक्षा है और बिल्कुल लग जाइए पढ़ाई में। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियोज़ आपको मिलते रहें, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय, कीप स्टडिंग।